सो गाइस एपिसोड की शुरुआत होती है वहीं से जहाँ पर देखते हैं जो ना इट को वाइप कर रहा होता है और उसे वाइप करते हुए ना वो बहुत ज़्यादा सीड्यूस हो चुका होता है और वो शावर में जाके भी उन्हीं सब मोमेंट्स के बारे में सोच रहा होता है और तभी ना उसे पास्ट के कुछ मोमेंट्स याद आने लगते हैं जब उसने इट से कहा था कि मैं तुम्हें ये यकीन दिला सकता हूँ कि मैं बस तुम्हारा हूँ। और वो इट के साथ ना इंटीमेट हो रहा होता है और वो उसे कहता है कि ये मैंने पहले कभी किसी के साथ नहीं किया, तुम पहले और आखिरी हो। और वो ना उस मोमेंट को भी याद करता है जब वो इट को वाइप कर रहा था टावल के साथ और फिर इन्हीं सब फीलिंग्स को ना वो समझने की कोशिश कर रहा होता है। फिर नेक्स्ट हम मॉर्निंग में देखते हैं इट सो रहा होता है, डे ना उसके लिए खाना लेकर आता है और वो इट को उठाता है और कहता है कि नाइट ने तुम्हारे लिए दलिया बनाया है, जल्दी से ब्रेकफास्ट करो ताकि तुम दवाई ले सको। इट की तबीयत खराब होती है और वो ना डे से ही कहता है कि तुम मुझे नहीं खिला सकते। डे कहता है क्यों, तुम्हारे खुद के हाथ नहीं है। फिर इट कहता है ठीक है, पर ना वो खुद से खाना खा ही नहीं पा रहा होता क्योंकि वो अच्छे से चम्मच भी नहीं पकड़ पा रहा होता। फिर डे उसे कहता है ठीक है ठीक है मैं ही खिला देता हूँ और वो इट को खाना खिलाने लगता है। इट को ना वो मोमेंट याद आने लगता है जब डे के एक्सीडेंट से पहले उसी ने डे को फोर्स किया था वापस आने के लिए और वो उस मोमेंट को याद कर करके ना रोने लगता है कि उसी की वजह से डे का एक्सीडेंट हो गया। डे उसे देख के कहता है तुम अचानक से क्यों रो रहे हो, अगर नाइट ने तुम्हें ऐसे रोते हुए देख लिया ना तो उसे तो ऐसा ही लगेगा कि मैंने कुछ किया है, मेरी वजह से तुम रो रहे हो। और उसके बाद ना वो कहता है कि अब जल्दी से अपना खाना खाओ ताकि तुम दवाई ले सको। फिर उसके बाद ना इट खाना खा लेता है और वो दवाई भी ले लेता है। उसके बाद वो डे से कहता है कि उधर ना एक गद्दा बिछा देना, मैं नहीं चाहता मेरी वजह से तुम बीमार हो। डे कहता है रात हम साथ में ही सोए थे, क्या तुम्हें लगता है मैं बीमार हूँ? और वो उसे कहता है कि तुम अब रेस्ट करो और वो जाने लगता है, लेकिन इट उसे जाने नहीं देता और वो उसका हाथ पकड़ लेता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं इट सो रहा होता है और जब वो उठता है तो वो देखता है कि उसने जिसका हाथ पकड़ा हुआ है वो डे नहीं वो निक है। और वो निक को देखते ही ना पूछता है डे कहाँ पे है। निक उससे कहता है उठते ही तुम डे के बारे में पूछ रहे हो, हाय हेलो नहीं करोगे। उसके बाद वहाँ पे नाइट आता है और वो इट से कहता है कि तुम्हारे लिए मैंने दलिया बनाया है, जल्दी जल्दी इसे खा लो। इट कहता है पर मैंने अभी इसे खाया था ना। नाइट कहता है तुम काफ़ी देर से सो रहे हो, अब इवनिंग हो चुकी है। इट कहता है मुझे नहीं खाना। फिर तभी ना वहाँ पे डे आ जाता है और कहता है कैसे नहीं खाना, तुम्हें ये खाना ही पड़ेगा ताकि तुम दवाई ले सको। उसके बाद ना नाइट कहने लगता है कि अगर तुम चाहते हो कि इट इसे खाए तो तुम खुद ही क्यों नहीं खिलाते। डे कहता है क्यों, इट खुद भी तो खा सकता है ना। इट कहता है नाइट कोई बात नहीं, मैं खुद से खा लूँगा। और वो ना एक दो चम्मच ही खाता है और फिर कहता है बस मैं और नहीं खा सकता। डे कहता है और खाओ, पर इट कहता है नहीं मैं और एक चम्मच भी नहीं खा सकता। फिर निक कहने लगता है डे से अगर तुम चाहते हो कि वो और खाए तो तुम खुद ही क्यों नहीं खिलाते। पर ना डे खुद खिलाने की जगह नेल को बुलाता है ऑरेंज केक के साथ। ऑरेंज केक को देख के इट बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। नेल इट को बताता है कि ये डे ने तुम्हारे लिए खरीदा है। फिर इट डे से कहता है, क्या तुम्हें याद है यानी कि ऑरेंज केक के बारे में? डे कहता है, नहीं मुझे याद नहीं है। इट कहता है, फिर तुमने क्यों खरीदा? डे कहता है, अगर तुम्हें इस बात से इतनी ही प्रॉब्लम है तो मत खाओ इसे। फिर नाइट कहने लगता है, इट मैं तुम्हें खिलाता हूँ, और वो ना इट को ऑरेंज केक खिलाने लगता है। इट बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और वो डे से कहता है, ये बहुत अच्छा है। डे कहता है, तुम खुश हो रहे हो या रो रहे हो, पहले ये कंफर्म करो। निक को बहुत गुस्सा आता है और वो डे से कहता है, तुम कहना क्या चाहते हो? नील उसे संभालता है और उसे वहाँ से लेकर जाने लगता है। निक कहता है, मुझे नहीं जाना, मुझे ऑरेंज केक खाना है, पर नील उसे वहाँ से लेकर चला जाता है। फिर उसके बाद ना नाइट ऑरेंज केक को डे को देता है और कहता है, तुम ही खिलाओ इट को। और फिर ना डे इट को ऑरेंज केक खिलाता है। इट सारा का सारा केक खा लेता है और फिर दवाई भी ले लेता है। और दवाई लेने के बाद ना इट लेट जाता है। डे उसे कहता है, ऐसे लेटो मत, सीधे बैठ जाओ वरना तुम्हारे पेट में जलन होने लगेगी। लेकिन फिर भी इट उठ नहीं रहा होता। फिर डे उसे हाथ पकड़ के उठाता है। उसके बाद ना इट डे की तरफ देखने लगता है। डे कहता है, क्या देख रहे हो? इट कहता है, प्लीज़ ना रेसिंग मत करो। डे कहता है, ठीक है डील करते हैं, तुम ऑरेंज केक खाना छोड़ दो और मैं रेसिंग छोड़ दूंगा। इट कहता है, ठीक है, चाहे ही ऑरेंज केक मेरा फेवरेट ही क्यों ना हो, पर मैं छोड़ दूंगा। डे कहता है, क्या सच में तुम मुझसे इतना ज़्यादा प्यार करते हो? कहता है हाँ बिल्कुल, जितना तुम करते हो। फिर डे कहता है पर मैं तुम्हारे लिए कितना भयानक हूँ ना। चर कहता है वो सब इसीलिए क्योंकि तुम्हें कुछ भी याद नहीं है, जब तुम्हें सब कुछ याद आ जाएगा तो पहले की तरह सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। डे कहता है अगर ऐसा कभी नहीं हुआ तो? चर कहता है तो मैं फिर से तुम्हें खुद के प्यार में डाल दूंगा। डे कहता है अच्छा तुम्हें खुद के ऊपर इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस है। और फिर वो दोनों एक दूसरे की तरफ देख के स्माइल करते हैं। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं बॉल आया होता है इट को देखने के लिए और वो कहता है निक ने मुझे बताया कि तुम्हारी तबीयत ख़राब है, इसलिए मैं तुम्हें देखने के लिए आ गया, मुझे बहुत ज़्यादा फिक्र हो रही थी तुम्हारी। इट कहता है निक तो बहुत ज़्यादा ड्रामा करता है, मैं इतना भी बीमार नहीं हूँ। और बॉल ना बहुत सारी गिफ्ट्स लेके आया होता है इट के लिए और वो इट को देता है और वो इट से कहता है मैं तुम्हारे लिए ना तुम्हारे गले की खराश के लिए भी गोलियां लेकर आया था, और वो उसे इट को देता है। इट उसे thanks कहता है। तभी ना डे वो दवाई ले लेता है और उसे देख के कहता है कि तुम्हें पता भी है इसके अंदर एंटीबायोटिक्स है और ये कितनी ज़्यादा डेंजरस हो सकती है इट के लिए। और फिर वो ना बॉल के सामने उस दवाई को फेंक देता है। बॉल बेचारा कहता है मुझे तो इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था। इट कहता है ज़्यादा मत सोचो, कोई बात नहीं, तुम्हारे सभी गिफ्ट्स के लिए थैंक्स। उसके बाद ना बॉल डे से कहता है मैंने देखा तुम्हारे प्लास्टर हट गए हैं, अब तुम ठीक हो ना? डे कहता है हाँ मैं ठीक हूँ। उसके बाद बॉल कहता है पर मुझे लगता है अभी थोड़ी बहुत वीकनेस है। डे कहता है नहीं, मैं अभी भी किसी को पीट सकता हूँ। इट डे को चुप रहने के लिए कहता है। फिर ना डे बॉल से कहता है इट की दवाई लेने का और रेस्ट करने का टाइम हो गया, तुम अब अपने घर के लिए जाओ। इट बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि वो उसके फ्रेंड को ऐसे कैसे बोल सकता है।
फिर नेक्स्ट हम देखते हैं डे ना अपनी नींद से जागता है और वो अपने आसपास देखता है कि इट उसके आसपास नहीं होता। उसके बाद वो नाइट के पास जाता है और कहता है इट कहाँ पे है। नाइट उसे बताता है कि it flowers को पानी दे रहा है। उसके बाद डे it के पास जाता है और उसे कहता है तुम फ्लावर्स को पानी देने के लिए बाहर आ गए, क्या तुम ठीक हो गए हो? इट कहता है हाँ, और तुम ही ने मुझे डेली इन फ्लावर्स को पानी देने के लिए कहा था। डे कहता है अब जब मुझे कुछ भी याद नहीं है तो तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, अगर तुम फिर से बीमार हो गए तो मैं तुम्हारा ध्यान नहीं रखने वाला। और उसके बाद वो खुद फ्लावर्स को पानी देने लगता है और कहता है वैसे मैंने सुना कि मैं तुम्हें कोई भी काम नहीं करने देता था। इट कहता है हाँ, पर बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें हैं जिसके लिए तुम मुझे अलाउ करते थे, जैसे फ्लावर्स को पानी देना और कार को वॉश करने में मैं तुम्हारी हेल्प करता था। कभी-कभी हम दोनों साथ में मेरे डैड की रिपेयर शॉप में जाते थे और मैं मैकेनिकल जॉब में भी तुम्हारी हेल्प करता था। और लंच टाइम में हम कभी-कभी अपनी मॉम के हाथ का खाना खाते थे, यानी कि मेरी मॉम के हाथ का खाना खाते थे, और कभी-कभी बाहर खाना खाने के लिए जाते थे, और कभी-कभी तुम खुद ही मेरे लिए खाना बनाते थे और मैं बस खाने का वेट करता था। और जब हम मेरे डैड की शॉप पे नहीं जाते थे तो तुम कहीं भी नहीं जाते थे, बस हम घर पे रह के मूवीज़ देखते थे। अगर ये भी नहीं तो हम बार्बर शॉप में जाते थे और इस तरीके से हम अपने दिन को बिताते थे। बस हम रोज़ यही सब करते थे, पर मैं खुश था और मैं फिर से ये सब चाहता हूँ। ये दिन कब वापस आएंगे, मैं बहुत ज़्यादा इन दिनों को मिस करता हूँ। और डे ना बड़े ध्यान से इट की ये सभी बातें सुन रहा होता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं डे और इट को, वो ना बार्बर शॉप में आए होते हैं और डे ना इट को डांट रहा होता है उसकी ड्राइविंग स्लो होने की वजह से। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं बेला को, यानी कि बार्बर शॉप में जो बेला है उसको, वो दोनों को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और कहती है आज तो सेलिब्रेट करना चाहिए, आज हम बीबीक्यू पार्टी करेंगे। फिर डे कहता है हाँ इसके लिए आपके साथ मैं शॉपिंग करने के लिए जाऊंगा। बेला खुश हो जाती है। फिर इट ना अपना सामान रूम में रखने के लिए जाता है और उसे ना किसी रैंडम नंबर से कॉल आती है। It hello hello करता है पर सामने से उसे कोई भी रिप्लाई नहीं मिलता। इट कहता है शायद ये स्कैम होगा। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं इट को और डे को। इट ना शॉपिंग कर रहा होता है पर उसे कोई भी नॉलेज नहीं होती है वेजिटेबल्स या किसी भी चीज़ की, जिस पर डे उसे डांट रहा होता है। फिर इट कहता है मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं बस वेट करता था खाने का, मुझे कुकिंग के बारे में कुछ भी नहीं पता। डे कहता है अब मैं ये सब भूल गया हूँ, तो तुम खुद से इन सब चीज़ों को करना सीखो, एक दिन मैं मर गया तो तुम क्या भूखे मर जाओगे। इट कहता है ये सब कहना बंद करो, तुम कहीं नहीं जाने वाले, मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा, हम दोनों हमेशा साथ रहेंगे। डे कहता है तुम्हारे साथ प्रॉब्लम क्या है, अगर तुम्हें कुछ भी नहीं करना तो कार में वेट करो। फिर, फिर वहाँ पे बेला आती है और वो दोनों को समझाती है कि प्लीज़ एक दूसरे से नाइसली बात करो। डे वहाँ से चला जाता है और उसके बाद ना इट बेला से कहता है डे भले ही मुझसे नफरत करता हो और मुझे कुछ भी बोले पर उसे ये सब नहीं बोलना चाहिए था। बेला कहती है कि उसने कुछ भी गलत नहीं कहा, वो बस इतना चाहता है कि अगर कल को वो ना रहे तो तुम खुद की केयर कर सको।
तुम खुद से जीना सीखो और इसे ही तो लव कहते हैं ना। इट उनकी बातों को अच्छे से समझ जाता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं वो सभी ना शॉपिंग करके जाने वाले होते हैं, तभी ना कौन इट को आवाज़ लगाता है, कौन वही जो स्नोकर क्लब में उन्हें मिला था। और वो इट से कहता है क्या पहचाना मैं कौन हूँ, उस दिन स्नोकर क्लब में मिला था, तुम दोनों की जब फाइट हो गई थी टीन टीनेजर्स के साथ तो मैंने तुम्हारी हेल्प की थी। डे भी इट के पास आ जाता है। उसके बाद कौन कहता है वैसे आज भी मैं स्नोकर क्लब में जाने वाला हूँ, क्या तुम इंटरेस्टेड हो? इट मना करता है। फिर कौन कहता है यहाँ पास में ना बहुत अच्छा कैफ़े है, केक खाने के लिए चलो, वो इट से कहता है। उसके बाद डे कहता है मुझे पता है कि मुझे मेरे बीएफ को कैसे ट्रीट करना है, तुम इसकी परवाह मत करो। डे और इट एक दूसरे को देख के स्माइल करते हैं। उसके बाद कौन कहता है वैसे मुझे नया हेयर कट चाहिए था, क्या मुझे डे से न्यू हेयर कट मिल सकता है? और फिर कहता है कि ठीक है बाद में मिलते हैं बार्बर शॉप में मेरे न्यू हेयर कट के लिए, और फिर वो वहाँ से चला जाता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं वो सभी ना कुकिंग कर रहे होते हैं, जहाँ पे डे इट से कहता है कि वो तुम्हें एक ही बार मिला था और तुम दोनों ऐसे बात कर रहे थे जैसे तुम दोनों एक दूसरे को काफ़ी लंबे टाइम से जानते हो। बेला इट से कहती है कि कोई जेलिस हो रहा है। डे कहता है आप दोनों क्या बातें कर रहे हो? इट कहता है क्या तुम जेलिस हो? डे कहता है तुम ना अपनी साइड लेने में मास्टर हो। इट कहता है तो क्या ये अच्छी बात है? डे कहता है हाँ, पर इसे ज़्यादा बार मत किया करो। इट कहता है मैं कुछ समझा नहीं, तुम्हारे कहने का मतलब क्या है कि मुझे खुद की साइड लेनी चाहिए पर हमेशा नहीं? डे कहता है खुद से गेस करो। फिर बेला इट से कहती है कि उसके कहने का ये मतलब है कि उसे जेलस फील कराओ पर इतना भी नहीं। डे फिर बेला को घूरने लगता है। बेला कहती है फिर से मुझे ऐसा डेंजरस लुक मत दो। उसके बाद ना डे इट से कहता है अपना एप्रन पहनो, लेकिन इट को तो एप्रन पहनना भी नहीं आ रहा होता। फिर डे उसे पहनाता है और कहता है क्या कुछ है भी जो तुम्हें करना आता हो? और इट के फेस से तो ना स्माइल जा ही नहीं रही होती है। उसके बाद डे उसे कहता है मेरे लिए टमाटर और प्याज काटो, मैं सलाद बनाऊंगा। बेला ये सब सीन को एंजॉय कर रही होती है। फिर ना इट प्याज को देख के याद करने लगता है उस दिन को जब डे और इट किचन में खाना बना रहे होते हैं और इट प्याज कट कर रहा होता है और उसी की वजह से ना उसकी आंखों में जलन होने लगती है और वह अपने प्याज वाले हाथों से ही ना उसे रब करने लगता है। डे उसे रोकता है और कहता है ऐसा मत करो। फिर ना इट डे की शर्ट से ही अपनी आईज को रब करने लगता है। डे उसे मना करता है। इट कहता है क्यों, हम शादीशुदा नहीं हैं। डे हंसते हुए कहता है ओ तो ऐसा होगा। और उसके बाद ना डे ही इट के लिए प्याज को कट करता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं डे को, उसे भी ना इट और प्याज को देख के वही मोमेंट याद आने लगते हैं जब उसने इट के लिए बहुत सारा खाना बनाया था और उसके सर में दर्द होने लगता है। इट उसे कहता है क्या हो गया, मैं तुम्हारे लिए मेडिसिन लेकर आऊँ? डे कहता है नहीं नहीं, मुझे बस थोड़ा सा ब्रेक लेने दो। और वो ना याद करने लगता है, उसे सभी डिशेस याद आने लगती हैं और वो उन्हीं सभी डिशेस का नाम लेता है और कहता है इट ये सब क्या है?
इट कहता है ये सब वो डिशेस हैं जो तुम मेरे लिए बनाते थे। और इट और बेला बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं कि डे को डिशेस याद आने लगी। उसके बाद डे कहता है बस मुझे इतना ही याद आया। इट कहता है यही काफ़ी है। और वो सभी ना कंटिन्यू करते हैं कुकिंग को। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं बार्बर शॉप में जहाँ पे कौन उन सभी का वेट कर रहा होता है। फिर बेला कहती है कि आज मैं आपको बेस्ट सर्विस दूंगी, लेकिन कौन कहता है आप रेस्ट कीजिए, मैं चाहता हूँ डे मेरा न्यू हेयर कट करे। फिर डे कहता है ठीक है वैसे भी मैं फ्री हूँ। और वो ना उसके बालों को कट करने के लिए आता है और फिर कहता है क्या तुम्हारे कानों को भी काटना है? कौन कहता है एक्सक्यूज़ मी। फिर बेला कौन से कहती है डे के कहने का मतलब है क्या तुम्हारे जो कान के पास बाल आ रहे हैं उन्हें भी कट करना है? कौन कहता है मुझे लगा कुछ और ही कह रहा है, बस मुझे आजकल बातें सुनाई देने लगी हैं, मुझे लगता है मुझे डॉक्टर को अपने कानों को दिखाना पड़ेगा। डे कहता है अगर तुम्हें इसकी ज़रूरत नहीं है तो मैं तुम्हारे कानों को अलग ही कर देता हूँ, मैंने कट कर देता हूँ। बेला उसे रोकती है और डे से कहती है तुम ही ने एक दिन मुझे कहा था ना कि अपनी पर्सनल चीज़ों को और अपने काम को अलग अलग रखना चाहिए, तो प्लीज़ ऐसा मत करो और ये हमारा कस्टमर है। कौन कहने लगता है कि अगर ये ऐसे ही अपने सभी कस्टमर से बात करेगा ना तो कोई भी कस्टमर वापस नहीं आएगा, और आप लोग अपना बिजनेस करते भी कैसे हो अगर ये ऐसे ही सबके साथ बात करता है। फिर इट कहने लगता है कि हमारे बाकी के कस्टमर आपकी तरह दुखी नहीं करते, और जिस पे कौन चुप हो जाता है और डे स्माइल करने लगता है। और उसके बाद ना डे कौन को एक अच्छा सा हेयर कट दे देता है। उसके बाद ना कौन इट से कहता है क्या मैं अब अच्छा लग रहा हूँ तुम्हें? इट कोई भी रिप्लाई नहीं करता। फिर कौन वहाँ से जाने लगता है। फिर डे उसे पकड़ के कहता है देखो तुम इस बार्बर शॉप के बारे में कुछ भी कहो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, पर मेरे बीएफ से मत उलझना वरना मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। कौन कहते तुम ज़्यादा सोच रहे हो, तुम्हें ज़्यादा सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद ना कौन वहाँ से चला जाता है। बेला भी टेंशन फ्री होती है कि कौन वहाँ से चला गया। फिर ना इट डे से कहता है कि तुम्हें ना उसके साथ प्यार से बात करनी चाहिए थी, आखिरकार वो हमारा कस्टमर था। डे कहता है वो तो शुक्र है कि मैंने उसके फेस को बख्श दिया। फिर नेक्स्ट वहाँ पे एक और पर्सन की एंट्री होती है जो उनका स्पेशल कस्टमर है जिसका नाम बी है, और वो ना सिर्फ डे के हाथों से ही अपना हेयर कट चाहता है। उसके बाद वो हेयर कट के बाद ना इट और बेला को थोड़े थोड़े पैसे देता है और डे को ज़्यादा पैसे पर किस करके देने लगता है। इट पैसे ले लेता है और कहता है इसके लिए मैं पैसे रख लेता हूँ। फिर बेला उसे बाहर छोड़ने के लिए जाती है। डे चेयर पे बैठ के ना अपने एप्रन को निकालने लगता है। इट कहता है मैं हेल्प करता हूँ, और वो डे की हेल्प करने लगता है और फिर एप्रन को साइड में फेंक देता है। और फिर वो दोनों बहुत ज़्यादा एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं और ये बहुत ज़्यादा स्वीट मोमेंट होता है। और यहीं पे हमारा एपिसोड फिनिश होता है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।